शादी से दोपहिया वाहन से लौट रहे ये तभी रात के अंधेरे में खड़े रेती से लदे ट्रैक्टर को दोपहिया वाहन ने टक्कर मार दी, जिससे दो लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं एक लड़की गंभीर रूप से घायल हो गई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार 4 मई की रात आठ बजकर पंद्रह मिनट के करीब सुधाकर भेसारे, जगदीश धुर्वे और निकिता भेसरे सभी पाटन सावंगी निवासी पारिवारिक शादी में शरीक होने पाटन सावंगी से दोपहिया क्रमांक M H forty X one nine three five से गए थे। शादी से वापस आते वक्त मंगसा पेट्रोल पंप के पास रास्ते के किनारे अंधेरे में पिछले दो दिनों से रेती से लदे खड़े ट्रैक्टर की चपेट में आने से सुधाकर भेसारा बावन और जगदीश धुर्वे अड़तीस की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि निकिता भाई सारे की हालत नाजुक है। घटना की जानकारी हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को प्राप्त होते ही अपने सहयोगियों के साथ घटनास्थल पहुंचकर घायल युवती को उपचार हेतु nagpur रवाना किया गया। सावनेर केलवद मार्ग पर हमेशा वाहनों की भीड़भाड़ रहती है, साथ ही रास्तों के दोनों ओर पेड़ पौधों की नियमित सफाई न होना और इस राजमार्ग पर स्ट्रीट लाइट नहीं लगाने से सड़क दुर्घटनाओं की संख्या में वृद्धि हुई है। वाहन चालक रास्तों को महामार्ग समझकर महामार्गों वाली रफ्तार से वाहन चलाने के आदी हो चले हैं। साथ ही सामने केलवद राजमार्ग सिंगल रोड होने के साथ ही अनेक स्थानों पर छोटे बड़े मोड़ और रास्तों के दोनों ओर कटीले पेड़ों के कारण रास्ते पर खड़े और आगे से आने वाले वाहन दिखाई न देने से इस मार्ग पर आए दिन सड़क हादसों में लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ रही है। संबंधित विभागों ने इस ओर ध्यान नहीं दिया तो यह सड़क हादसों की सड़क बन जाएगी और कईयों की जानें जा सकती है। सावनेर से INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।